हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में SSC MTS exam 2023 के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव देखेंगे। कुल दोस्तों 25 GK/gs के क्वेश्चंस देखेंगे और साथ ही दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट भी देखेंगे। तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आप लोगों को रेगुलर एसएससी के सभी एग्जाम के लिए gk/gs का प्रैक्टिस सेट कराया जाता है। अगर आप लोग डेली प्रैक्टिस सेट मारने के लिए चाहते हैं तो इस चैनल से जरूर जुड़ जाइए और डेली प्रैक्टिस सेट मारिए, जिससे दोस्तों आप लोगों को काफ़ी फायदा होगा। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है कि संविधान संशोधन के द्वारा शिक्षा के अधिकार को एक मौलिक अधिकार के रूप में सम्मिलित किया गया है। तो दोस्तों किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया है? छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है शिक्षा के अधिकार को एक मौलिक अधिकार के रूप में सम्मिलित किया गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा भाग थ्री में अनुच्छेद इक्कीस ए जोड़ा गया है। इसमें छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चे को शिक्षा के अधिकार का प्रावधान है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत ने कितने पदक प्राप्त किए हैं? तो दोस्तों टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत ने कुल सात पदक प्राप्त किए हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि टोक्यो ओलंपिक 2021 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो टोक्यो जापान में किया गया था और इसका शुभंकर मिरातोवा था। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन था? तो मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह था। समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक जो है बजरंग पुनिया था। भारत का स्थान अड़तालीसवां प्राप्त हुआ था, जिसमें एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य यानी कुल सात पदक जीते थे। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो दोस्तों भारत का महान्यायवादी जो है राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल जो है किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो अनुच्छेद छिहत्तर से संबंधित है। वर्तमान में भारत के महान्यायवादी आर वेंकट रमनी है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को साइमन कमीशन कहाँ पहुंचा था? तो दोस्तों तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को साइमन कमीशन जो है बम्बई पहुंचा था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि साइमन कमीशन को व्हाइट मैन कमीशन भी कहते हैं। ठीक है, तो इस पॉइंट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा है, किसे फ्रंटियर गांधी कहा जाता है? तो दोस्तों किसे फ्रंटियर गांधी कहा जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खां को फ्रंटियर गांधी कहा जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं फ्रंटियर गांधी यानी सीमांत गांधी के नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी लाल कुर्ती आंदोलन के प्रणेता खान बहादुर गफ्फार खां थे। ठीक है, इन्होंने खुदाई खद, खुदाई खिदमगार के नाम से भी आंदोलन चलाए थे, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, कालिदास सम्मान पुरस्कार किस राज्य सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है? तो दोस्तों कालिदास सम्मान पुरस्कार जो है किस राज्य सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं, यह पुरस्कार जो है कला क्षेत्र में दिए जाते हैं तथा इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में की गई थी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, खेलो इंडिया महिला टूर्नामेंट में पहली बार किस खेल को वर्ष 2022 में शामिल किया गया है? तो दोस्तों खेलो इंडिया महिला टूर्नामेंट में पहली बार जो है किस खेल को 2022 में शामिल किया गया है? तो ट्रैक साइकिलिंग को शामिल किया गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि यह टूर्नामेंट 2022 में के डी जाधव स्टेडियम नई दिल्ली में आयोजित हुआ था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत का स्थान क्या प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत का स्थान जो है 131वां प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि शीर्ष स्थान किस देश को प्राप्त हुआ है, तो सिंगापुर को प्राप्त हुआ है। और इसका जारीकर्ता कौन होता है? तो दोस्तों अमेरिकी थिंक टैंक हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा सभी फैक्ट को। आगे देखते हैं। क्वेश्चन है, माई कंट्री माई लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों माई कंट्री माई लाइफ पुस्तक के लेखक जो है एल के अडवाणी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी ने नेतृत्व में सॉरी इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने निम्नलिखित में से किस वर्ष के लोकसभा चुनाव में गरीबी हटाओ का नारा दिया था? तो दोस्तों गरीबी हटाओ का नारा जो कब दिया था? तो 1971 में दिया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि गरीबी हटाओ का नारा जो है पांचवी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। और दोस्तों पांचवी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल जो है उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर ईस्वी तक चला था, ठीक है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति थी, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करने वाले जलमार्ग कौन सा है? तो दोस्तों अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करने वाला जलमार्ग जो है डर दस डिग्री चैनल है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आठ डिग्री चैनल जो है मालदीव और मोनिकॉय के मध्य स्थित है। नौ डिग्री चैनल जो है लक्षद्वीप और मोनिकॉय के मध्य स्थित है। पाक जल डमरूमध्य भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन है, भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु पर क्या है? तो दोस्तों भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु जो है इंदिरा पॉइंट है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु जो है इंदिरा पॉइंट है, यह निकोबार द्वीप समूह भारत के सबसे यह निकोबार द्वीप समूह में स्थित है, ठीक है। और भारत के सबसे उत्तरी बिंदु जो है इंदिरा कौल है, जो जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। पश्चिमी बिंदु सर क्रीक जो गुजरात में स्थित है और पूर्वी बिंदु वलांगू जो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। तो सभी पॉइंट को ध्यान ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा? तो दोस्तों किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो अनुच्छेद बावन में कहा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अनुच्छेद चौवन। अनुच्छेद चौवन जो है राष्ट्रपति का निर्वाचन से संबंधित है। अनुच्छेद पचपन राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति से संबंधित है। अनुच्छेद अंठावन जो है राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए योग्यता से संबंधित है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, यदि एक आयरन जिस पर एक हज़ार वाट अंकित है तो प्रतिदिन तीन घंटा चलाया जाता है, तो उसके द्वारा तीस दिन में उपभोग की गई कुल ऊर्जा किलोवाट घंटा में क्या होगी, कितना होगी? तो दोस्तों इसको निकालेंगे कैसे? तो इसको निकालेंगे किलोवाट घंटा में यदि ऊर्जा निकालना है तो क्या करेंगे, कितना उपकरण को उपयोग किया जा रहा है, चलाया जा रहा है, तो एक आयरन को जलाया जा रहा है तो एक लिख देंगे। कितने वाट का है तो एक हज़ार वाट का है तो एक हज़ार लिख देंगे। और कितना घंटा जलाया जा रहा है तो तीन घंटा चलाया जा रहा है। कितने दिन का निकालना है, तीस दिन का। सभी को गुना करेंगे और एक हज़ार से भाग दे देंगे तो एक हज़ार एक हज़ार कट गया, तीस दिया नब्बे हो जाएगा और निन्यानबे किलोवाट घंटा की ऊर्जा उपभोग होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, चालुक्य राजवंश ने वातापी में शासन किया जो आधुनिक समय में किस भारतीय राज्य में है? तो किस भारतीय राज्य में है? तो दोस्तों कर्नाटक भारतीय राज्य में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि जयसिंह ने जयसिंह ने वातापी के चालुक्य वंश की स्थापना की थी, जबकि दोस्तों पुलकेशिन प्रथम वातापी का वास्तविक संस्थापक था। इस वंश का सबसे शक्तिशाली शासक जो है पुलकेशिन द्वितीय था, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित नेताओं में से कौन कावेरी ट्रेन डकैती मामले में अभियुक्त नहीं था? तो दोस्तों कौन जो नेता है ट्रेन सॉरी काकोरी ट्रेन डकैती के मामले में अभियुक्त नहीं है? तो भगत सिंह है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं काकोरी कांड कब हुई थी? तो 9 अगस्त 1925 ईस्वी को हुई थी। और भगत सिंह का जो संबंध था किससे? तो लाहौर षड्यंत्र केस से संबंध संबंध था जो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा सभी फैक्ट को। आगे देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है? तो दोस्तों कौन सा देश जो बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है? तो मालदीव, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि बिमस्टेक की स्थापना कब हुए हुई थी? तो 6 जून उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को हुई थी और मुख्यालय ढाका है। बिमस्टेक में सात सात सदस्य देश हैं, भारत, बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार, श्रीलंका, भूटान और थाईलैंड है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, नगुलट्रम किस देश की मुद्रा है? तो दोस्तों नगुलट्रम जो है भूटान देश की मुद्रा है। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं भूटान की राजधानी कहाँ है, तो थिम्पू है। भूटान भूटान को दोस्तों लैंड ऑफ थंडरबोल्ट कहते हैं। ठीक है, काजिकिस्तान की मुद्रा तेनगे है, म्यांमार की मुद्रा क्यात है, दक्षिणी कोरिया की मुद्रा वोन है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, तंजौर का राज राजेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? तो दोस्तों तंजौर का राज राजेश्वर मंदिर को राज राज प्रथम ने बनवाया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं तंजौर का राज राजेश्वर मंदिर को बृहदेश्वर के नाम से भी जाना जाता है और यह भगवान शिव को समर्पित मंदिर है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, विभवांतर की माप किस यंत्र द्वारा की जाती है? तो दोस्तों विभवांतर की माप जो है वोल्ट मीटर यंत्र द्वारा की जाती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एनीमोमीटर द्वारा जो है वायु की गति की माप की जाती है, एमीटर के द्वारा विद्युत धारा का मापन किया जाता है, गैल्वेनोमीटर के द्वारा अत्यंत सूक्ष्म विद्युत विद्युत धारा का मापन किया जाता है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारत का पहला पूर्णतः हरित हाइड्रोजन प्लांट राष्ट्र को समर्पित किया गया है। तो दोस्तों किस भारत का पहला पूर्णतः हरित प्लांट राष्ट्र को किस राष्ट्र को समर्पित किया गया है? तो जोरहा जोरहाट को किया गया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जनजाति का संबंध नीलगिरी पर्वतों से है? तो किस जनजाति का संबंध जो है नीलगिरी पर्वतों से है? तो टोडा जनजाति का। ठीक है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, यदि आप एक गिलास को पानी और बर्फ से पूरी तरह भरते हैं और बर्फ पूरी तरह गल जाती है तो क्या होगा? तो दोस्तों यदि आप एक गिलास को पानी और बर्फ से पूरी तरह भरते हैं और बर्फ पूरी तरह गल जाती है तो जल स्तर में कोई परिवर्तन नहीं होगी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, किस गवर्नर ने अठारह सौ बावन ईस्वी में इनाम कमीशन की स्थापना की थी? तो दोस्तों किस गवर्नर ने की थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ बावन में इनाम कमीशन की स्थापना की थी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि लॉर्ड डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक कहा जाता है। इसी के समय भारत में पहली बार 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में बम्बई से थाने के बीच 34 किलोमीटर प्रथम रेल चलाई गई थी। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन है गांधी गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा है? तो दोस्तों गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह जो है तीन कठिया से जुड़ा था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि गांधी जी ने 1916 ईस्वी में अहमदाबाद के निकट साबरमती आश्रम की स्थापना की और अप्रैल 1917 ईस्वी में बिहार में स्थित जिला चंपारण में किसानों पर किए जा रहे अत्याचार के खिलाफ आंदोलन किया। यह सत्याग्रह तिनकठिया से जुड़ा था, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए सेट के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।